अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं YouTube channel MLT Hub with kamran। मैं हूं कामरान। कैसे हैं डियर व्यूअर्स? उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे। आज की वीडियो का टॉपिक बहुत अहम है और आज बहुत नई चीज़ें आप लोगों को सीखने को मिलेंगी। आज का हमारा टॉपिक है कि calcium oxalate के crystals किसे कहे जाते हैं और ये कुछ मरीज़ों के urine के माइक्रोस्कोपी में नज़र आते हैं। वक्त ज़ाया नहीं करते, शुरू करते हैं इस इम्पॉर्टेंट टॉपिक को। सबसे पहले हम ये जानेंगे कि calcium oxalate के crystals किसे कहे जाते हैं। Calcium oxalate के जो पथरियाँ होती हैं तो गुर्दे में पाई जाने वाले पथरियों में सबसे ज़्यादा calcium oxalate की पथरियाँ पाई जाती हैं। Calcium oxalate दरअसल में दो मादों से बना एक मजमुआ है, यानी पहली जो चीज़ है वो है calcium और दूसरी चीज़ है oxalate. तो calcium और oxalate दोनों कंबाइन होकर calcium oxalate के stones या crystals बनाते हैं। सबसे जो बड़ी वजह होती है calcium oxalate के पथरियों का बनना या फिर उनके crystals का बनना, तो उसकी सबसे बड़ी वजह oxalate होती है। Oxalate हमारे जिस्म में calcium के साथ मिल जाता है तो तब जाकर फिर इसे calcium oxalate के crystals या calcium oxalate की पथरियाँ कहा जाता है। जब ऐसी खुराकों का इस्तेमाल किया जाता है जिसमें oxalate की मिकदार बहुत ज़्यादा होती है, ऊपर से मरीज़ जो है वो पानी भी नहीं पीता, तो पानी जब ज़्यादा नहीं पिएगा तो पेशाब भी ज़्यादा नहीं निकलेगा, तो इन oxalate को वक्त मिल जाता है कि ये गुर्दे में जाकर calcium के साथ मिल जाए और ये फिर calcium के crystals और calcium oxalate की पथरियाँ बनाना शुरू कर दें। अब उन खुराकों के बारे में जानते हैं जिसमें oxalate बहुत बड़ी मिकदार में मौजूद होता है, तो वो है साग, यानी जिसे पालक का साग भी कहा जाता है। इसके अलावा मीठे आलू जो हैं, चॉकलेट्स में, पीनट्स में, रूबब में जिसे रेवन चीनी भी कहा जाता है, खुश्क मेवे में, अखरोट से बने मक्खन में, चकंदर में, ब्लैक टी में, रसबरी के फल में, बीन्स में, वो गोश्त जो डब्बों में आता है, इसके अलावा टमाटर के दानों में और गोभी में। ऐसी और भी खुराकें हैं जिसमें oxalate बहुत बड़ी मिकदार में मौजूद होता है। थोड़ी सी बात calcium oxalate crystals की साख्त पर करते हैं तो इसकी साख्त को अगर देखा जाए तो ये लिफाफे की शक्ल की भी नज़र आते हैं माइक्रोस्कोपी में और डंबल शेप भी नज़र आते हैं और ये crystals बेरंग होते हैं। जानते हैं कि वो कौन सी वजह है जिसकी वजह से calcium oxalate की crystals या फिर इसके stones बनते हैं हमारे गुर्दों में और आते हैं हमारे पेशाब में। तो एक वजह तो ये है कि अगर पानी का इस्तेमाल ज़्यादा ना किया जाए या फिर ऐसी खुराकों का इस्तेमाल किया जाए जिसमें oxalate बहुत ज़्यादा हो, ऐसी खुराकों का इस्तेमाल किया जाए जिसमें प्रोटीन बहुत ज़्यादा हो। ऐसी खुराकों का इस्तेमाल किया जाए जिसमें नमक बहुत ज़्यादा डाला जाए। वो लोग जो बहुत ज़्यादा मीठा इस्तेमाल करते हैं, मोटापा और जिन लोगों को डायबिटीज़ होता है, हाइपर पैराथायराइडिज्म के मरीज़ों में, इन्फ्लामेटरी बावल डिजीज़ के मरीज़ों में और वो बीमार जिन्हें डेंट की बीमारी हो। अभी जानते हैं कि calcium oxalate के crystals और calcium oxalate के stones के लिए तशख़ीसी टेस्ट कौन से हैं। तो 24 घंटे का यूरिन का टेस्ट किया जाता है oxalate के लिए, यूरिन रूटीन एग्जामिनेशन की जाती है, खून का मुआयना किया जाता है म्यूटेंट जीन के लिए जिसकी वजह से डेंट की बीमारी होती है और ऐसे लोगों में फिर calcium oxalate के stones और crystals बहुत ज़्यादा बनते हैं। अल्ट्रासाउंड, सीटी स्कैन, एक्सरे और इसके अलावा जब पथरी निकल जाती है पेशाब में तो उस पथरी को ले जाया जाता है लेबॉर्ट्री में चेक करने के लिए ताकि देखा जा सके कि ये calcium oxalate की पथरियां हैं या नहीं। हम कैसे अपने जिस्म में calcium oxalate के crystals और उसके stones को बनने से रोक सकते हैं हमारे गुर्दों में? तो ऐसे लोगों को चाहिए कि वो ज़्यादा से ज़्यादा पानी का इस्तेमाल करें और जो विटामिन सी है सप्लीमेंट्स में यानी दवाइयों में तो वो इस्तेमाल करना बंद कर दें। ऐसी खुराक का इस्तेमाल कम कर दें जिसमें oxalate बहुत ज़्यादा हो। हमेशा खुराक में calcium और oxalate को एक साथ लें और एक साथ खाएं। ऐसी खुराकों का इस्तेमाल करें जिसमें calcium और oxalate दोनों हों। इसका फ़ायदा ये होगा कि हमारे मैदे में और हमारी आंतों में जब ऐसी खुराक पहुंचेगी जिसमें calcium और oxalate दोनों एक साथ होंगे तो ये वहाँ पर मैदे में और हमारी आंतों में एक साथ मिल जाते हैं, फिर ये गुर्दों में नहीं जा पाते वापस और फिर ऐसे लोगों के गुर्दों में calcium oxalate के crystals और पथरियाँ नहीं बनती। Calcium को हमेशा अपने खुराक में इस्तेमाल करें लेकिन दवाइयों में इस्तेमाल नहीं करना। जो चीज़ खुराक में हो तो उसका फ़ायदा ज़्यादा होता है और ख़ासकर calcium का। ऐसे लोग अपनी खुराक में नमक का इस्तेमाल इंतहाई कम करें और प्रोटीन वाली खुराक भी ज़्यादा इस्तेमाल ना करें। इलाज की तरफ आते हैं कि calcium oxalate के crystals और stones का क्या इलाज है। तो अल्फ़ा ब्लॉकर्स इन लोगों में दिए जाते हैं ताकि जो गुर्दे के नीचे यूरिटर्स हैं, पाइप्स हैं, उसको रिलैक्स किया जा सके और पथरियां आसानी से पेशाब के मदद से निकल सकें। मरीज़ को अगर दर्द है तो उसके लिए एसिटोअमाइनोफिन या फिर आइबुप्रोफेन दी जाती हैं। बदकिस्मती से अगर पथरियां बहुत बड़ी हैं तो फिर ऐसे मरीज़ों में पर क्यूटेनियस नेफ्रोलिथोटमी की जाती है, यूरेथ्रोस्कोपी की जाती है और शॉक वेव लिथोट्रिप्सी की जाती है।
बहुत ज़्यादा शुक्रिया MLT Hub with kamran देखने के लिए। उम्मीद है ये लेक्चर आप लोग के लिए मुफीद साबित हो। अगर पसंद की हो इस वीडियो को तो ज़रूर लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, हमारे channel MLT Hub with kamran को सब्सक्राइब कीजिएगा। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।